नमस्कार दोस्तों, reet 2020 शिक्षा मनोविज्ञान के 2000 प्रश्नों की इस टेस्ट श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ये अपना है पार्ट नंबर तेरह। इससे पहले के बारह पार्ट यदि आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, आप वहां से ज़रूर देख लें। दोस्तों इलेवंथ और ट्वेल्थ की किताबों का आपको पूरा निचोड़ इसमें मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के तीस प्रश्न। और दोस्तों आपको लास्ट में बता के जाना है कि आपके तीस में से कितने क्वेश्चन सही होते हैं। आज हम एक सौ इक्यावन से लेके एक सौ अस्सी तक के क्वेश्चन देखेंगे। तो अपना आज का एक सौ इक्यावनवा क्वेश्चन है, उपलब्धियां और प्रसिद्धि पाना ये कौन से स्तर की आवश्यकता है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ? यह इब्राहिम मैस्लो के अनुसार पूछ रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट है, उपलब्धि व प्रसिद्धि पाने की आवश्यकता को मैस्लो ने क्या नाम दिया? सुरक्षात्मक आवश्यकता, संबंधित रहने की आवश्यकता, आत्मसम्मान की आवश्यकता या आत्म अभिव्यक्ति की आवश्यकता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, आत्मसम्मान की आवश्यकता। नेक्स्ट है, मैस्लो द्वारा प्रतिपादित अंतिम आवश्यकता का नाम क्या है? आत्मसम्मान, आत्माभिव्यक्ति, सुरक्षा या शारीरिक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? आत्म सम्मान की अवस्था। ठीक है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सॉरी, इसका जो राइट आंसर है प्यारे साथियों बी ऑप्शन होगा, आत्माभिव्यक्ति की आवश्यकता। ठीक है, अधिगम को एक ऐसी प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसके माध्यम से व्यक्ति विशेष द्वारा अपने व्यवहार में ऐसे परिवर्तन लाए जाते हैं जो उसे परिस्थिति विशेष में उसकी अन्य मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होती है। यह विचार अभिव्यक्त किसके द्वारा किए गए? Carl Rogers, Abraham Maslow, Thorndike और उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है Abraham Maslow, option number B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अधिगम व्यवहार हेतु उसकी आंतरिक आवश्यकताओं को संपादित करना चाहिए, ये विचार अभिव्यक्त किया था रोजर्स, मैस्लो ने या थॉर्नडाइक ने या उपरोक्त सभी ने। तो इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा option number B, Abraham Maslow ने। नेक्स्ट है, विद्यार्थी को न तो पुरस्कार देना चाहिए और न ही किसी प्रकार का पुनर्बलन, यह मत प्रतिपादित किया गया मैस्लो द्वारा, टोलमैन द्वारा, रोजर्स द्वारा या उपयुक्त सभी के द्वारा। तो इसका राइट आंसर है मैस्लो के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, अधिगम है तो आत्म प्रतिष्ठा, आत्म संपत्ति, आत्म विकास पर बल दिया गया रोजर्स ने, मैस्लो ने, थॉर्नडाइक ने या उपरोक्त सभी ने। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मैस्लो ने। नेक्स्ट है, शिक्षा को बाल केंद्रित बनाने पर बल देने वाला सिद्धांत कौन सा है? मानवतावादी अधिगम सिद्धांत, अनुभवजन्य अधिगम सिद्धांत, सक्रिय अनुबंधन या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है मानवतावादी अधिगम सिद्धांत, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को मानवीय आधार पर संगठित करने पर बल दिया गया मानवतावादी सिद्धांत, अनुभवजन्य सिद्धांत, सक्रिय अनुबंधन या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मानवतावादी अधिगम सिद्धांत के द्वारा। विद्यार्थी के आत्म का सदैव सम्मान करना चाहिए, यह विचार किस मनोवैज्ञानिक से संबंधित है? मेस्लो, रोजर्स, फ्राइड या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है option number A, Maslow. Next है, मेस्लो ने निम्न स्तर की आवश्यकताएं कितनी मानी है? एक, दो, तीन या चार। तो इसका राइट आंसर है तीन आवश्यकताएं, सी ऑप्शन। ठीक है, अगला है, मेस्लो ने उच्च स्तर की कितनी आवश्यकताएं मानी है? एक, दो, तीन, चार। तो इसका राइट आंसर है दो। ठीक है, तो तीन और दो पांच अवस्थाएं उन्होंने बताई थी। ठीक है, नेक्स्ट है, चिन्ह अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? C L Hull, Edward C Tolman, Kurt Lewin या कार्ल रोजर्स। तो एक सौ तिरसठवें का राइट आंसर हो जाएगा Edward C Tolman, option number B. Next है, चूहे व बंदरों पर प्रयोग करने वाले मनोवैज्ञानिक थे Edward C Tolman, Kurt Lewin, Carl Rogers या मेस्लो। तो इसका राइट आंसर है option number A, C Tolman. व्यवहार पर्यावरणीय उद्दीपकों से अभिप्रेरित होता है, विचारधारा पर बल देने वाले मनोवैज्ञानिक कौन थे? टोलमैन, लेविन, कार्ल मार्क्स या मेस्लो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Edward C Tolman, option number A. Next है, क्षेत्र सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? Kurt Lewin, Slow, Carl Rogers या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा Kurt Lewin, option number A. Next है, अधिगम वातावरण में व्यक्ति दोनों का प्रतिफल है, ये धारणा किस मनोवैज्ञानिक ने प्रतिपादित की? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे प्यारे साथियों। एक सौ सड़सठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन है मेस्लो, रोजर्स, कुर्ट लेविन या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question कर लेते हैं, लेविन ने क्षेत्र सिद्धांत किस सन में प्रतिपादित किया? ऑप्शन है उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ बारह और उन्नीस सौ चौंतीस। तो एक सौ अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्रह में, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्षेत्र सिद्धांत अधिगम प्रक्रिया में सर्वाधिक बल किसको देता है? पुनर्बलन को, अभिप्रेरणा को, प्रयास को या त्रुटि को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अभिप्रेरणा को, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी से लाइक कर दें। लक्ष्य प्राप्ति है तो अपने जीवन दायरे की संज्ञानात्मक संरचना में परिवर्तन का प्रयास करना किस सिद्धांत से संबंधित है? ऑप्शन है आपके क्षेत्र सिद्धांत, पुनर्बलन सिद्धांत, अभिप्रेरणा या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्षेत्र सिद्धांत, option number A. Next question कर लेते हैं साथियों। क्षेत्र सिद्धांत में व्यक्ति मात्र जैविक प्राणी न होकर एक मनोवैज्ञानिक व्यक्ति माना जाता है, यह सिद्धांत प्रतिपादित किया था लेविन ने, थॉर्नडाइक ने, कार्ल रोजर्स ने या मेस्लो ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लेविन ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्ति मात्र जैविक प्राणी नहीं अपितु मनोवैज्ञानिक व्यक्ति है, यह अवधारणा कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित करता है? अनुभवजन्य अधिगम, मानवतावादी अधिगम, क्षेत्र सिद्धांत या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है क्षेत्र सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, अनुभवजन्य अधिगम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? लेविन, मेस्लो, कार्ल रोजर्स या कोई नहीं। तो एक सौ तिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा Carl Rogers, option number C. Next है, कार्ल रोजर्स किस देश के मनोवैज्ञानिक थे? चीन, जर्मन, भारत या अमेरिका? तो एक सौ चौहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे कार्ल रोजर्स। नेक्स्ट है, कार्ल रोजर्स ने अधिगम को दो मुख्य प्रकारों में बांटने का प्रयास किया था, वे कौन कौन से हैं? ज्ञानात्मक व भावात्मक, संज्ञानात्मक व अनुभवजन्य, क्रिया द्वारा अधिगम व समस्या अधिगम, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो एक सौ पिचहत्तरवें का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संज्ञानात्मक व अनुभवजन्य अधिगम। ठीक है प्यारे साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौगोलिक व ऐतिहासिक घटनाओं की जानकारी प्रत्यक्ष रूप से प्रदान करना निम्न अधिगम है। प्रत्यक्ष अनुभव, अनुभवजन्य अधिगम, क्षेत्र अधिगम या क्रिया प्रसूत अधिगम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुभवजन्य अधिगम, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, पुनर्बलन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? ऑप्शन है आपके लेविन, टोलमैन, हल या स्किनर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हल। ठीक है, Option number C. Clark Hull ने प्रयोग किस पर किया था? बिल्ली पर, चूहों पर, गाय पर या मानव पर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चूहों पर। ठीक है, क्लार्क हल ने भी किस पर किया था? चूहों पर प्रयोग किया था। नेक्स्ट है, आवश्यकता पूर्ति के लिए हल ने निम्न शब्द का प्रयोग किया। आवश्यकता की अधिकता, आवश्यकता की पूर्ति, आवश्यकता की कमी या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आवश्यकता की कमी, सी ऑप्शन। आज की क्लास का अंतिम प्रश्न है, क्लार्क हल किस देश के मनोवैज्ञानिक थे? भारत, जर्मन, अमेरिका या कैलिफोर्निया? तो 180 का राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों आपके 30 में से कितने क्वेश्चन सही हुए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। इससे पहले के 12 वीडियो यदि आपने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से भी आप ज़रूर देख लें। और इस 2000 प्रश्नों की टेस्ट श्रृंखला का रोज़ हिस्सा बनिए। दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में नए सेशन के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।